हेलो स्टूडेंट्स क्या हाल चाल है आप लोग के उम्मीद करता हूँ एकदम बेहतरीन होंगे और एकदम मज़े कर रहे होंगे तो गाइज आज इस लेक्टर में हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं क्लास 12 मैट्स चेप्टर नबर टेन वेक्टर लेबरा का एक्सराइज 10.2 का इंट्रोड़क्शन ठेक है तो यह एक ऐसी एक्सराइज है जहां से सही माइने में आपको वेक्टर को अच्छे से सीखने का मौका मिलता है ठीक है तो इस पर्टिकुलर एक्सराइज में हम लोग छोटे छोटे बहुत सारे टॉपिक्स पढ़ते हैं आपको एक बार को बोरियत होने लेगेगी और यह बहुत सारे टॉपिक्स पढ़ा दिये बट यकिन मानिया कि इस लेक्शर के बाद फिर आपको वेक्टर आ जाएगा फि इस एक्सराइज में हम लोग छोटे-छोटे जितने भी तमाम टॉपिक्स पढ़ने वाले हैं तो एक आदा मैं भूल ना जाओं तो मैं इसलिए आपको अभी सारे टॉपिक्स लिखवा देता हूं फिर एके करके मार्क करते हम लोग सबको पढ़ते रहेंगे हैं लेके सबस पहले तो जोड में हम लोग सही माइने में लाउज ओस वेक्टर एडिशन पढ़ते हैं ना तो यह बहुत जरूरी लाउज है इनके बिना किसी कॉंटिटी को कहते हैं कि एक कॉंटिटी वेक्टर के लिए तब क्वालिफाई होती है जब वो उसके पास मेंगनिटीड हो डि पोलो कर सके तो यह भी बहुत बड़ी कंडिशन होती है तो लॉज ओफ वेक्टर एडिशन में सबसे पहले हम लोग ट्राइंगल ओफ एडिशन सीखते हैं यह बेसिकल लॉज है ना तो ग्राफिकल मेथटर्स तो ट्राइंगल ओफ एडिशन होता है देन दूसरा अपने प को सब्ट्रेक करना भी सीख लेते हैं इन ही के अंदर है दैन उसके बाद फिर हमारे को आता यह थोड़ा से सकेलर मल्टिप्लिकेशन आप दी वेक्टर ठेक अचारी स्केलर मल्टिप्लिकेशन आफ वेक्टर जो है वह सीखेंगे हम लोग ठीक है एंड उसका भी ग्राफिक पढ़ना है भाया, component form of a vector, so components of a vector, ठीक है, इससे भी पहले, हावे पढ़ना है, unit vectors along axis, unit vectors along coordinate axis, along coordinate, unit vectors along coordinate axis, यहनि कि x, y, z के along unit vector क्या होगा, components of a vector, जैसे हमको components of a vector पता चला, तो फिर महाँ से हम लोग पढ़ेंगे, scalar component क्या होते हैं, and vector component क्या होते हैं, right, then component form of a vector, ठीक है ना, component form of a vector अगर हमने पढ़ लिया, so component form पढ़ने के बाद हम लोग आपको चिखाएंगे, कैसे component form में, component form में अगर दो vectors हो, तो उनको add कैसे करते हैं, subtract कैसे करते हैं, scalar multiply कैसे करते हैं, scalar multiplication, and उसके बाद हम लोग equality कैसे, equality of a vector कैसे, equality of two vectors कैसे maintain करते हैं, equality of two vectors, ठीक है, so ठीक है, यह मैं बता रहूँ, यह छोटे-छोटे-छोटे-छोटे-छोटे बहुत सारे topics है, अभी आपको लग रहा होगा कि आरे, यह पता निक्या के topic लिखवा रहे हैं, लेकिन यह सारे-के-सारे topics हमें इस particular exercise introduction में, बले यह introduction हमें दो पार्ट में बनाना पड़े, बट अगर lengthy हुआ तो, लेकिन हमें सारे topic कवर करने पड़ेंगे, then component form of a vector को खतम करने के बाद, फिर हम लोग पढ़ेंगे, vector joining two points, वेक्टर जोइनिंग two points हमें आना चाहिए, ठीक है, then फिर हम लोग further पढ़ेंगे, and हम लोग पढ़ेंगे, next to this we will study about, vector joining two points के बाद क्या होगे भी यह, इसके बाद हमारे को आएगा condition of collinearity, condition of collinearity पढ़ेंगे, then section formula पढ़ेंगे, अगर एक vector किसी दो point को join करने वाली line को divide करता है m ratio n में, तो उस vector का position vector क्या होगा, section formula पढ़ेंगे, then last but not the least हम लोग पढ़ेंगे, direction cosines and direction ratios of a vector, so direction cosines and direction ratios of a vector, so देखो यह एक-एक करके, कितने सारे topic होगे हैं यह सारे खतम करने हैं, ठीक है, direction ratios of a vector, कितने topic होगे हैं जड़ा देखते हैं, it is, एक यह हो गया, दो, तीन, तेन, चार, पांच, छे, साथ, and then, आठ, नो, and दस, so there will be 10 micro topics, और यह अगर नहीं आता, तो समझो vector नहीं आएगा, ठीक है, so 10 topics पढ़ने हैं, तो हो सकता है, कि यह introduction दो पार्ट में हो, मेरी कोशिश रहेगी, कि मैं इसको cover करा सकूँ, short में, precise way में, बट अगर दो पार्ट में हुआ, तो आपको दोनों पार्ट को, बहुत ही, carefully observe करना है, तो सबसे पहले बढ़ेंगे, अब ही आपन, कितना, it is triangle law of vector addition, triangle law of vector addition, triangle law of vector addition, so triangle law of vector addition, हम लोगों पढ़ना है, now triangle law of vector addition में, कहता क्या है वो, कहता है कि यह अगर दुनिया में, कोई भी दो vector कुछ ऐसे हैं, जो कि दो consecutive sides of a triangle को represent कर रही है, बहुत द्यान से दमझना, मालों एक vector ऐसे है और एक vector ऐसे है, so these are the two adjacent, or the two consecutive sides of a triangle, taken in an order, तो यह किस order में चल रही है, यह direction इस order में चल रही है, ऐसे, ऐसे, तो कहते हैं कि इनका जो जोड है, इनका जो जोड है, जोड, यानि कि a plus b will be represented by, कहते हैं, कि इनका जो जोड है, यानि कि a plus b, will be represented by, will be represented by, third side of the triangle, taken in the reverse order, यानि कि a plus b, देखे, अगर किसी triangle की दो sides, consecutive sides ऐसे हैं कि a vector और b vector, इस order में ले रहे हैं, so third side of the triangle, taken in the reverse order, will represent the addition of two vectors, a plus b vector, ये कहां न, तो इसके definition लिखते हैं हम लोग, क्या definition लिखते हैं वहया, बहुत ही धान से देखेगा, इसके definition लिखते हैं दादा, इसके definition लिखते हैं हम लोग, क्या लिखते हैं, कि if, two vectors representing two consecutive sides of triangle consecutive ya adjacent sides of triangle adjacent मतलब लगातार है न एजसेंट एना sides of triangle taken in an order taken in an order then their resultant resultant मतलब उनका जोड़ the resultant then the resultant will be represented by will be represented by third side of triangle taken in reverse order then the resultant will be represented by third side of triangle taken in reverse order taken in reverse order so guys बहुत ही न्याद समझेगा आप यह तो statement है statement की है सच कोई अकात नहीं है ठीक है में तो यह है कि हम लोग को यह लॉजिक समझ में है कि अगर दो of a triangle are representing two vectors taken in the order taken in an order then the third side of the triangle taken in the reverse order will represent the addition of two vectors this is basically the logical clear is there and yourself know exactly now what is the parallelogram law of vector addition parallelogram law of vector addition it is parallelogram parallelogram law of vector addition parallelogram law of vector addition ठीक यह पैललोग्राम law of vector addition क्या है भी यह बहुत दियान समझेगा it is कहता है कि अगर दो वेक्टर किनी दो sides of पैललोग्राम को represent करता है यानि कि दो वेक्टर बेसिकली दो adjacent sides of पैललोग्राम को represent कर रहा है then their resultant यानि कि their addition will be represented by the diagonal of this पैललोग्राम राइट है तो technically इसमें और इसमें कुछ फरक नहीं है अगर आप यह एक्टर है तो यह वेक्टर और यह वेक्टर भी बेसिकली बी वेक्टर ही होगा अगर यह वेक्टर भी वेक्टर ही तो यह भी वेक्टर होगा if two vectors representing co-initial sides of parallelogram of parallelogram then their resultant yanikin ka jord resultant will be along the diagonal of parallelogram will be representing then the resultant will be there then then the resultant will be along then the resultant will be represented by represented by diagonal of the parallelogram diagonal of the parallelogram with same initial point but the whole diagonal joki usi initial point say originate ho rao so as a graphically हमलों ο seniors को जोड़ना से घह खिए कोई हमें कैका कि सर कि आपको वेक्टर्स को घ्ठाना आता है हाँ जी आता है अगर यह वेक्टर है और लेटसे यह बी वेक्टर है तो बी वेक्टर के ओपोजिट बहुत दें समझ ना बी-वेक्टर के जस्ट वेक्टर माइनस बीवेक्टर यानि की इनका जो रिजल्टेंट है बैसिक्ली A माइनस B नहीं है वो को टेखनीकल अगर आप बहुत ज्यान से देखना चाहोंगे बच्चो अगर आप यह देखो कि यह तो क्या हो गया भीया यह तो आपका A विक्टर है यह तो आपका A vector है और यह minus B vector है So basically यह two consecutive sides of a triangle taken in an order तो इनका जोड़ होगा A vector plus minus of B vector So it is basically in the third side of the triangle taken in the reverse order So A minus B आ जाएगा So ऐसे करके हम लोग vector को subtract भी कर सकते हैं Using these two laws So यह हमें कई बार काम आ सकता है कैसे काम आ जाएगा जब हम लोग vector को कभी न कभी graphically solve करते हैं तो ऐसे कुछ प्रशन हैं NCRT में, exercise में, miscellaneous में, even PYQ में भी जिन में हम लोग इनकी मदद से कुछ questions solve करेंगे So यानि कि सबसे पहला जो है जो topic था यानि कि triangle law and parallelogram law laws of vector edition यह हमने कवर कर लिया Now scalar multiplication of vector and unit vector का concept सीखते हैं ठीके यह सब चीजे जब हम लोग सीख लेंगे तो definitely हम लोग examples में apply करेंगे questions में apply करेंगे बट मैं यह चाहता हूं कि हम लोग जला कुछ 4-5 topic एक बार सीख लें and then questions पर apply करने जाएं एक-एक question को करेंगे फिर apply एक-एक concept पढ़ेंगे question को apply करने जाएंगे मजा नहीं आगा ना तो 4-5 concepts एक साथ इकठे सीख लेते हैं ठीक है चलिए students तो आगे बढ़ते हैं ठीक है फटाफट से pause the video to note it down very good बात बढ़िया now further proceed करते है now बात करते हैं scalar multiplication of a vector scalar multiplication of a vector scalar multiplication of a vector scalar multiplication मतलब एक real scalar क्या होता है एक number basically mathematics में scalar quantity कौंटिटी कौंटी भी होती है numbers ठीक है ना simple number 2-3-4-5 all the real numbers can be considered as scalar so scalar multiplication of vector तो यानि कि देखे बहुत ध्यान से let's say कोई vector है a vector ठीक है this is यह ना यह लेट से एक काम करते है यह vector है a vector ठीक है अगर मैं इसकी 2 से multiply कर दूँ so graphically इस पर क्या effect आएगा इसका magnitude भढ़ जाएगा direction सेम रहेगी इसका magnitude बढ़ जाएगा बढ़ direction सेम रहेगी अगर मैं half of a vector करता हूँ so magnitude half हो जाएगा और ऐसे हो जाएगा अगर मैं minus of a vector करता हूँ so magnitude 2 रहेगा but direction क्या हो जाएगी opposite हो जाएगी तो इसके अंदर आप अगर फील कर पा रहे होंगे सो scalar multiply करने से क्या फरक पढ़ता है magnitude पर फरक पढ़ता है negative scalar से multiply करोंगे negative 1 से multiply करोंगे तो direction पर भी फरक पढ़ जाएगा यानि कि अगर positive number से multiply करते हो तो magnitude पर फरक पढ़ता है सिर्फ लेकिन अगर negative number से multiply करते हो तो magnitude के साथ सा direction भी चेंज हो सकती है जैसे for example अगर मैं minus of half of a vector करके देखू so देखें अब magnitude भी चेंज हो रहा है with respect to this and direction भी चेंज हो रही है right है तो बच्चों बहुत ही द्यान से समझेंगे scalar multiplication में न कहते हैं कि scalar multiplication का आपको इहां-पर दौ चीज शिखाूंगा यहां-पर मैं आरपको दौ चीजदि चिखाूंगा तो scalar multiplication को आपने फेल किया scalar multiplication को आपने फेल किया बहुत अब अच्छी बात है इसकेलर मुल्टिप्लिकेशन पे एक प्रॉपर्टी लिखवाता हूँ आपको कि लैमडा, लैमडा क्या है? एक नौन-जिरो स्केलर है, लैमडा इसकेलर में आपको जीरो मतलो, क्योंकि जीरो सा मल्टिप्लाई करोगे तो मैगनिट्टूड ही जीरो हो जाएगा, और जीरो ऐसे interpret कर सकते हो, it is equals to modulus of lambda into magnitude of a vector, ठीक न, modulus of lambda into magnitude of a vector, अगर आप बहुत ही ध्यान से देखेंगे, so इस case में क्या हुआ, minus half of a vector के, अगर मैं magnitude की बात करूँ, so एक one unit हो गया, basically a vector कितना था, two units था, so यानि कि इसका magnitude one unit है, लेकिन अगर हम इसको देखना चाहें, तो कैसे पता चलेगा, it is modulus of minus half into vector a का magnitude, यानि कि modulus of minus half will be one upon two, and vector a का magnitude is what, कितना, दो है, it is two units, so two units, so अब यहाँ पर आप इस property को feel भी कर पाएंगे, और यह property हमारे काम आती है, यह property हमारे काम आती है, यह property हमारे काम आती है, while doing the questions, तो questions को solve करते समय हमें काम आती है, चेक्या, तो हमने आपको scalar multiplication का भी एक ज्यान दिया है आपको, now at the third place, we will study about, कि how to find a unit vector, हम लोग unit vector बच्चों कैसे निकाल सकते हैं, how to find a unit vector, ठीक है, how to find a unit vector, so basically अगर बहुत ही धान से देखेंगे बच्चों, so let's take a vector, एक वेक्टर लेते हैं, आपन, a यह रहा, इसका magnitude देखते है, it is 1, 2, 3, 4, 5, and 6, and 7 है, so 7 magnitude होगे है, 7 unit, so let's say यह वेक्टर केतना होगे है, a vector है, ठीक है, और इस vector a का magnitude केतना होगे है, बच्चों, it is 7 units, ठीक है, 7 units, ठीक है, यह होगे है, अब मैं आपको unit vector निकालना सिखाँगा, ठीक है, unit vector basically होता क्या है, मैंने जैसे कि आपको पहले भी पहलता है था, कि किसी भी vector की direction में, एक unit magnitude का vector को अपन unit vector बोलते है, ठीक है, so अगर सही माहिने में आप देखो, so basically a vector, यानि कि कौन सा vector, ये वाला, बच्चों बहुत ध्यान से समझना, ये वाला जो vector है, यानि कि टेकनिकली पूरा vector, पूरे vectors के अंदर, basically 7 unit vectors है, कितने unit vectors है 7 unit vectors है, 7 a cap है, 7 a cap है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 a cap है, यानि कि अगर कहीं न कहीं आप देखो, so अगर मुझे unit vector निकालना हो, तो 1 upon 7 a vector हो जाएगा, 1 upon 7 a vector हो जाएगा, और 7 exactly क्या है, vector a का magnitude, तो इसका मतलब, vector a upon magnitude of a vector, और ऐसे हम लोग निकाल जाकते हैं, unit vector, यानि कि आज से आपको एक unit vector का क्या करना पड़ेगा, एक formula छोटा सा आपको याद करना पड़ेगा, यानि कि finally we can say, बच्चो, finally, finally ये वाला जो formula है, इसको आप ऐसे याद रखो, कि unit vector निकालने के लिए, उस particular vector को उसके magnitude से डिवाइट करना पड़ता है, तब जाके हमें एक unit vector निकलके आता है, तब जाके हमें unit vector निकलके आता है, so this is the formula to find out unit vector, और किसी भी unit vector का magnitude कितना होता है? it is equal to 1 है न तभी 1 unit देखें किसी भी unit vector का जो magnitude होता है ध्यान रखें कभी भी किसी vector के उपर अगर cap लगावा है तो इसका मतलब क्या है उसका magnitude कितना होगा 1 unit होगा उसका magnitude कितना होगा 1 unit होगा तो एक तो ये बात आप याद रखें और एक ये बात याद रखें तो तीनों की तीनों चीजों को आप अच्छे से बहुत ही प्यारे तरीके से जो है आप properly note कर लें इसको ना properly note कर लें बच्चो ठीक है properly note कर लें ठीक है guys जल्दी से बोल दीजिए properly note कर लीजिए रइट है बच्चो चले आगे हैं जी बहुत बढ़िया अब स्टूडेंट्स बहुत ही ध्यान से देखेंगे अगर हम लोग बैक टू है ना तो यानि कि इस पूरे में हाउ टू फाइंड उनिट रेक्टर्स में कौन सी दो बाते हमारे काम की है एक तो ये वाली बात हमारे काम की है ठीक ना बाकी तो अपर ने डेराइव कराया है ना बाकी तो अपर ने डेराइव कराया है ठीक ना ओके तो गाईस बहुत ही ध्यान से देखेंगे अगर हम लोग बैक टू दा पेज वन जाएं तो देखें laws of vector addition कर चुके हैं scalar multiplication of vector को समझ चुके हैं और unit vector कैसे निकालते हैं इसको भी समझ चुके हैं अब students बहुत ही ध्यान से देखेंगे these four topics ठेक है यानि कि vector unit vector along the coordinate axis components of a vector scalar components vector components component form of a vector and vector joining two points now we will study these four topics but before that students please pass the video and note it down इस particular page को आप नोट करेगा प्लीज अब students पढ़ेंगे हम लोग unit vector along coordinate axis component of a vector component form of a vector and vector joining two points है तो आओ जरा सबसे पहले topic पढ़ते है या unit vector along coordinate axis unit vectors अलोंग coordinate axis coordinate axis unit vectors along coordinate axis तो अब देखेंगे बाद ज्यान से जरा समझ के चलेगा बच्चो यह x-axis है यह y-axis है और यह positive direction of x-axis की तरफ बहुत ज्यान से देखेंगा बच्चो positive direction of x-axis की तरफ एक unit magnitude का vector फिर से बोल रहा हूँ positive direction of x-axis की तरफ एक unit magnitude का vector i-cap के लाता है positive direction of y-axis की तरफ एक unit magnitude का vector j-cap के लाता है and positive direction of z-axis की तरफ एक unit magnitude का vector k-cap के लाता है इनकी direction अपॉजिट कर दोगे मालो अगर मैं negative x-axis को draw करने लोगू यानि कि let's say ये so negative x-axis की direction में भी number line होगी ठीक है भी number line होगी so अगर positive x-axis की direction में i-cap है तो negative x-axis की direction में एक unit magnitude का vector कैसा हो जाएगा बच्चो negative i-cap similarly negative y-axis की direction में minus j-cap and negative z-axis की direction में minus k-cap है ना so basically i-cap, j-cap, k-cap क्या है ये unit vectors along the coordinate axis ठीक है so to feel to make you guys feel more है ना so i-cap क्या है it is a unit vector unit vector along along positive direction of x-axis ठीक है j-cap j-cap is unit vector along positive direction of y-axis and k-cap is unit vector along positive direction of z-axis अच्चा बच्चो अगर मैं एक बहुत ही basic सा question अगर आप से पूछ लूँ अगर मैं एक बहुत ही basic सा question आप से पूछ लूँ तो क्या आप मुझे बता होगे क्या कि अगर मैं magnitude of i-cap पूछू तो कितना होगा अरे unit vector के magnitude हमेशा 1 होते हैं तो i-cap, j-cap और k-cap इन सभी के magnitude हमेशा क्या होगे? 1 होगे तो ये बात आपको पता होने चाहिए ठीक है अब बच्चो बहुत ही ध्यान से समझेगा हम लोग बात करते हैं component form of a vector पे किस पर बात करते हैं हम लोग? component form of a vector, ठीक है component form of a vector ठीक है अब बच्चो बहुत ही ध्यान समझेगा component form of a vector समझाने के लिए let's say position vector of a point ले दाऊ मैं, position vector मैं position vector पहले भी पता चुगा हूँ बट मैं फिर से बता रहा हूँ position vector of point P ठीक है? position vector of point P so let's take this is x-axis this is y-axis and this is z-axis ठीक है? and there is a point P in space x, y, z ठीक है? you know that this is origin and origin से P point का vector is called as position vector position vector of point P is op vector ठीक है? now op vector को अगर हम लोग component form में describe करना चाहें तो हम लोग क्या बोलेंगे? x i-cap plus x y j-cap plus z k-cap right so इस तरीके से basically हमारे पास क्या आगया? component form of a vector आगया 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 आगया याने कि समान्या तॉर पर component form of a vector किसा होता है बच्छो component form of a vector किसा होता है बच्चो component form of a vector होता है it is a vector is equals to let's say r vector is equals to a i cap plus b j cap generally component form of a vector इस तरीके का होता है ठीक है r vector is equal to a i cap r vector is equal to a i cap b j cap plus c k cap जिसमें कि इस vector के इस vector के अगर कोई मेर से पूछे कि भईया is scalar components बताओ is scalar components बताओ इस vector के scalar components बताओ तो is scalar components में क्या बताऊंगा बच्चो it is a b और c यानि कि a b और c these are the scalar components of r vector लेकिन अगर कोई मेर से पूछे कि भईया मुझे इसी vector के इसी vector के vector components बताओ vector components of r vector vector components of r vector तो vector components of r vector में क्या बताओंगा बहुत ही ध्यान समझेंगे इसी vector के vector components में क्या बताओंगा बच्चो मैं बताओंगा vector components of r vector कितना होगा बहुत ध्यान से देखेंगे बहुत ध्यान से देखेंगे बच्चो यानि कि यह जो वेक्टर में जिसका जिकर किया है यह जो वेक्टर में जिकर किया है जिसका इसके वेक्टर कॉम्पोनेंट्स क्या होंगे वेक्टर कॉम्पोनेंट्स होंगे A i cap right B j cap and C k cap right so scalar components, vector components of a vector समझें आप कि scalar components of a vector क्या होता है और vector components of a vector क्या होता है ठीक है अगर कोई भी vector let's say आपका component form में है तो उसका magnitude निकालते समय हम लोग कुछ नहीं करते scalar components के square का sum यानि कि scalar components यही है so scalar components के square का sum का under root हम करके निकालते हैं राइट है बच्चो clear है क्या तो यहनि कि कोई भी vector अगर आपका component form में है तो उसका magnitude निकालने के लिए हम लोग क्या करते हैं उसके scalar components के square के sum का under root निकालते हैं राइट है बच्चो clear है क्या so this is the position vector of a point p in the component form ना so component form में मैंने आपको बताया है च्छे क्छे क्छे सारी तमाम जानकरिया प्लीज नोट कर लीजिए कुछ लोगों के दिमाग में क्रियोसिटी होगी कुछ लोगों के दिमाग में क्रियोसिटी होगी कि सर यह वाला statement आपने basically लिखा कैसे है यानि कि यह वाला statement आपने लिखा कैसे है मैं एक दो मिनट की कोशिश करूँगा आपको समझाने की शायद आपको समझ में आ जाए नहीं आता है तो आप simple इसको as it is याद रख सकते हैं या रट सकते हैं तो देखे बच्चो होता क्या है कि अगर हम एक बड़ी सी फिगर यहां पर एक बड़ी सी फिगर लेते हैं और यहां पर आपको शायद चीजे समझ में आ जाएं मैं समझाने की पूरी कोशिश करूँगा बच्चो ठीक है सो अगर यहां पर कोई पॉइंट पी है बच्चो और इट पी इस एक्स वाइजड सो बच्चो सही माइने में अगर आप बहुत ही ध्यान से देखेगा इस पॉइंट को मैं इस पर्टिक्लर पॉइंट को मैं यहां लेके आता हूँ ना सो बेसिकली यह देखे आप इस पॉइंट इस पॉइंट इस पी एक्स वाइज़ी थे तो मैं कोशिश करूँगा पूरी पूरी अगर बच्चो अगर आप बहुत ही ध्यान से देखेए तो सही माइने में यह जो एक्स है इसका मतलब क्या है कि यह यह दिस्टेंस एलांग आपको एक्स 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 तक की बात करूँ, ठीक है, तो कहीं न कहीं यह कितना होगा, x i cap, ऐसी y axis के अलोंग, any vector of the unit vector, ठीक है न, y axis की direction में, कोई भी unit magnitude का vector j cap होता है, तो यानि कि अगर मैं इस vector की बात करूँ, इस वाले की, ठीक है न, तो इसको मैं लिख सकता हूँ, y magnitude है, या y तो length है, y j cap, right, एंड ऐसी मैं किसी भी vector का, यानि कि z axis की direction में, कोई भी unit vector will be as k cap, ये कैसा होगा, k cap होगा, तो यानि कि ये vector का length तो z है, z है, या z unit आपको z axis की direction में चलना है, तो इसको मैं लिख सकता हूँ, z k cap, ठीक है, एक बार आपके बच्चों ये दिमाग में समझ में आ गई, तो मैं इस figure को फिर से बनाना चाहता हूँ, इस figure को, इस figure का छोटा रूप में फिर से बनाना चाहता हूँ, ठीक है, छोटा रूप में फिर से बनाना चाहता हूँ, तो बच्चों जहां मैं कह रहा हूं बस वहां पे ध्यान दो ठीक है जहां मैं कह रहा हूं बच्चों सिर्फ वहां पे ध्यान दो ठीक है क्या कोई बच्चा मुझे ये वाला वेक्टर बता सकता है यह वाला यह वाला कौन सा होगा यह वाला वेक्टर बता सकते हो देखो ट्राइंगल लॉफ एडिशन से XI कैप प्लस YJ कैप तो यानि कि थर्ड साइड अफ दर ट्राइंगल थर्ड साइड अफ दर ट्राइंगल टेकन इन दर रिवर्स ओडर विल बी XI कैप प्लस YJ कैप ना इस इस XI कैप प्लस YJ कैप एंड इस जड के कैप ठीक है तो आप मुझे खुद बता दो बच्चो कि यह वाला वेक्टर कैसे हो जाएगा यूजिंग ट्राइंगल लॉफ एक्टर एडिशन XI कैप प्लस YJ कैप प्लस YJ कैप विल बी इस वेक्टर ठीक है ऐसे करके अपने को फील करना है राइट है भया ऐसे आपके पास यह कॉंपोनेंट फॉर्म आपको अप्टेन होती है आपको अप्टेन होती है बच्चो राइट है प्लियर है क्या फटा फट से बच्चो इसको नोट करिएगा तो यह पॉइंट मैंने क्लियर करने की कोशिश करिए ठीक है और प्लीज आप यह पूरा का पूरा ग्यान नोट करिए अब हम लोग पढ़ेंगे कि अगर दो वेक्टर्स कॉंपोनेंट फॉम में दिये वे हैं तो उनको जोडते कैसे हैं घटाते कैसे हैं किसी नंबर की multiply कैसे करते हैं उनकी equality कैसे establish करते हैं और vector joining two points भी कैसे निकालते हैं ना फटा फट से प्लीज नोट करिएगा pause the video to note it down very good यह भी आप नोट कर लीजिए अगर आप कर सकते हैं तो राइड बच्चो वेरी गुड तो अब students बहुत ही ध्यान से समझेगा अगर two vectors if let's say a vector is equal to a1 i cap plus b1 j cap plus c1 k cap and b vector is equal to a2 i cap plus b2 j cap plus c2 k cap right है so guys अगर मुझे यह दो vectors को add करना है क्या करना है add करना है ठीक है so क्या होगा add करते हैं कैसे add करेंगे बच्चो basically scalar components add कर दो so a1 plus a2 i cap b1 plus b2 j cap and c1 plus c2 k cap right this is how we add the two vectors in the component form component form में हम लोग दो vectors को ऐसे add करते हैं अगर हमें subtract करना है subtract करना है तो हम लोग i cap के component से i cap का component घटाएंगे so a1 minus a2 a1 minus a2 sorry a1 minus a2 i cap plus b1 minus b2 j cap plus c1 minus c2 k cap so this is how we subtract two vectors then हम लोग अगर किसी vector की let's say किसी number से multiply करना चाहते हैं अगर आप 5 की multiply करना चाहते हो ए वेक्टर से तो 5 a vector केतना है a1 i cap plus b1 j cap plus c1 k cap तो आपके पस क्या जाएगा इस 5 की multiply इसमें भी हो जाएगी तो 5 a1 i cap 5 की multiply क्योंकि 5 क्या एक scalar number है तो उसकी scalar number में multiply हो जाएगी and 5 c1 k cap यानि कि इस तरीके से हम लोग क्या करते हैं बच्चो scalar की multiplication कर देते हैं अच्छा अब यहां पे ती चौता point अगर a vector बराबर b vector हुआ तो इसका मतलब अगर a vector बराबर b vector हो न इस चीज़को बहुत ध्यान से देखेगा इस चीज़को आप बहुत ही ध्यान से देखेगा मैं यहां पर establish कर रहा हूँ इस चीज़को so equality of two vectors equality so अगर equality या equal equal vectors लिख देते हैं equal vectors so दो vectors को अगर component form में equality के तौर पर देखना है so उनके क्या होना चाहिए scalar components equal होने चाहिए right है अगर तो लेट लेट दो वेक्टर्स ये हैं components form में components form में दो वेक्टर ऐसे हैं right है if a vector बराबर b vector then i cap का component i cap के इकल होगा यानि कि a1 बराबर a2 होगा basically basically अगर if a vector equal to b vector so technically देखो हो क्या रहा है technically हो क्या रहा है this quantity is going to be equal to this quantity and when these two quantities are equal then a1 will be equal to a2 okay and b1 will be equal to b2 right and c1 will be equal to c2 c1 will be equal to c2 okay kids clear है क्या जल्दी से बतेगा perfect है क्या वेरी गुड बच्चो so यहां पर हमने quality of two vectors भी आपको in the component form बता दी है now we will find out कि vector joining two points कैसे निकालेंगे ना vector joining two points कैसे निकालेंगे और उसके बाद थोड़े से questions करते हैं थोड़े से questions करते हैं और या मैं आपको थोड़े सा collinearity के बारे में बता दूँगा और उसके बाद questions कर लेंगे and then उससे क्या होगा कि फिर हम लोग फिर section formula और direction ratios and direction cos इनको सबसे end में पढ़ेंगे हम लोग ठीक है so फटावट से बच्चो इसको note करिए प्लीज पॉस्ट वीडियो नोड़ीट डाउन very good बच्चो very good चलिए तो vector joining two points ठीक है vector joining two points vector joining two points so मान के चलिए दो points आपको दे रखे and let's say one of the point is a x1 y1 z1 है ना जैसे कि मैंने आपको कहा कि vector को हम लोग 3D perspective से पढ़ते हैं ठीक है so x2 y2 z2 ठीक है ना ऐसा नहीं है कि 2D vectors नहीं होते है है ना two dimensional vectors भी हो जकते हैं ठीक है xy plane पे yz plane पे zx plane पे so but हम लोग जो general perspective पढ़ रहे हैं vector 3D तो basically वो 3D perspective से पढ़ते है vector को भी अगर दो point को join करके अगर हमने को कोई वेक्टर बनाने लेटसे ए से बी में अगर अपन वेक्टर बना रहे हैं इस ए बी वेक्टर तो ध्यान रहे बच्चों a b vector is equals to b point का position vector और a point का position vector ऐसा होता है so कहने का मतलब अगर कोई मेरे किसी से मैं पूछू कि b point का position vector कितना होगा भाया अगर मैं आपसे पूछू कि a point का position vector कैसा होगा तो भाया x1 i cap plus y1 j cap plus z1 k cap और b point का position vector कितना होगा x2 i cap plus y2 j cap plus z2 k cap ठीक है तो position vector से लिखने जिखा दिया आपको अच्छा कभी भी अगर a b vector निकलना है तो इसका मतलब क्या है b point का position vector minus a point का position vector और जब आप इसको solve करोगे जब आप इसको solve करोगे तो आप इसको ऐसे भी interpret कर सकते हो कि a b vector को आप ऐसे भी लिख सकते हो कि या b point के coordinates में से x a point के coordinates को subtract करना है ना x2 minus x1 i cap plus y2 minus y1 j cap right and plus z2 minus z1 k cap ठीक है बच्चों सो ऐसे करके आप इसको दिमाग में set रख सकते हैं कि या how to find out two vectors है ना so यह how to find out two vectors आप ऐसे भी रख सकते हो ठीक है दिमाग में clear है क्या so vector joining two points मैंने आपको बताया है vector joining two points मैंने आपको बताया है ठीक है so these all the things we will use in the questions questions में हम लोग इसका इसका इस्तामाल करेंगे ठीक है questions में हम लोग इसका इस्तामाल करेंगे ना एक last topic पढ़ते हैं एक last topic पढ़ते हैं that is the topic of collinearity कि we have two vectors को लीनेर होंगे तो क्या होगा hana dos chapters को लीनेर होंगे तो क्या होगा इसके लाग dragging के पढ़ेंगा को क्या को लीडिके बारे में पाले से पढ़ सकते हैं सबार्ण ऌर्ट बताने पढ़ेंगे बना फिर बढ़ा पस्तातें हैं को कों ही तक आप नोट कर लो अब हम लोग थोड़े से questions करेंगे ना थोड़ा कुछ questions करेंगे थोड़ा कुछ questions करेंगे ठीक है चलिए तो कुछ questions करते हैं पहले ना ओके आज ओभी है example number 4 आपके सामने है वो कहता है कि define the values of x y and z so that vector a and vector b are equal so अपने को क्या दिया हुआ है यह given है यानि कि vector a or vector b equal vector a components क्या है x i cap plus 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 2 j cap plus z k cap and b vector component क्या है 2 i cap plus y j cap plus k cap ठीक है थीज टू वेक्टर्स are equal vectors ठीक है so इसका मतब ये component इसके को लोगा i cap वला i cap के equal होगा ठीक है and 2 will be equal to y तो j cap वला component j cap के component के equal होगा तो y equals to 2 and k cap वला component k cap के component तो यहाँ पे z है और यहाँ पे k cap को component क्या माना जाएगा plus 1 ठीक है ना so these are the three values x equal to 2 y equals to 2 and z is equals to 1 क्लियर है बचो जल्दी से बताएगा पर्फेक्ट है क्या है जी पर्फेक्ट है जल्दी से बता दो गाईज है ना चले के आगे पर्फेक्ट है भाई मामला बेरी गुट अब आगे चलते हैं फिफ्थ एक्जाम्पल पर चलते हैं करा कि भी यह एक्जाम्पल नुम्र फाइफ में है है कैता है कि let a vector and b vector are these vectors न सो a vector केतना होगा भीया i plus 2j cap and b vector केतना होगा भीया it is to y plus j cap ठीक है के त्या एक भीया is a vector equal to b vector the question पूछा बूछा है उसने is magnitude of a vector is equal to magnitude of b vector अभी के यह हमसे जब सवाल पूछा है तो हम लोग सबसे पहले magnitude magnitude of a vector निकालते हैं, so magnitude of a vector कितना होगा भी या, i cap का component का square, यानि कि scalar components के square का under root, ऐसे ही आएगा, and b vector का magnitude कितना होगा, scalar components के squares का sum का under root, so 2, 2, 4, 1, 5, यानि कि ये भी under root 5 हो गया, और ये भी under root 5 हो गया, so yes, yes, magnitude of a vector will be equal to magnitude of b vector, अच्छा, फिर उसने दूसरा कोशन पूचा है, उसने दूसरा कोशन पूचा है, क्या पूचा भी या, कि भी या, are the vectors a and vector b equal है, क्या ये equal है, are vector a and vector b equal है, बताओ, so देखें, दो vector जिंदगी में हमेशा ऐसा नहीं है, कि अगर magnitude equal हो गया, तो दोनों vector equal हो जाएंगे, direction भी equal होनी चाहिए, बत अब direction का idea तो हमको मिलेगा नहीं, कोई vector हमें उसने draw करके थोड़ी दिया हुआ है, तो direction का idea कैसे लगेगा, so देखें, direction का idea नहीं लग सकता, लेकिन हमारे पास क्या है, कि दोनों vectors जो है, वो component form में दिये हुए है, ठीक है, component form में दिये हुए है, now we can say, कि भाई या, respective scalar components, भाई क्योंकि अगर देखो आप, ये दोनों vectors का भी equal होते, जब I cap का component 1, 2 के equal होता, है ना, सो मैं कहूंगा, कि as scalar components, scalar components of A and B vector are not equal, भाई या, I cap का component, I cap के equal component के equal नहीं है, J cap का component, J cap के component के equal नहीं है, तो इसका मतलब, vectors are not equal, तो अच्छा, ये I cap और J cap वाली बात मैंने लहीं लिखी है, तो उसको मैं कैसे लिख सकता हूँ, मैं ऐसे लिख सकता हूँ, देखो, उसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ, respective word यूज करूँगा, respective word, आपको कैसे respective word का मतलब क्या है, respective का मतलब कि अगर आप I cap लोगे, तो इधर भी I cap का component लेना, अगर इधर आप J cap का component लोगे, तो भी आप J cap का component दूसरे vector में भी लेना, so as respective scalar components of A vector and B vector are not equal, then, then A vector is not equal to B vector, so A vector B vector के equal नहीं है, clear है, बचो, आपको feel आपको मजा आपको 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 अठाए है पढ़ने में, है ना, चीजे समझ में आपको, very good बचो, बहुत ही बढ़िया बटा, है ना, ठीक है, चलें आगे चलिए सहाब चलिए so example 5 कर लिए हमने example number 6 करते हैं कहता है find the unit vector in the direction of the vector this so unit vector का भाई हमने आपको formula लिखवाया है unit vector का हमने आपको formula लिखवाया है कि कोई भी vector basically उसके magnitude की multiply करते हम उसके unit vectors so यानि कि एक आप हमने formula याद रख रखा है कि किसी भी vector को उसके अगर हम लोग magnitude से divide कर देंगे तो हमको unit vector मिल जाता है हमको unit vector का formula यह पता ही है अब अच्छों बहुत ही ध्यान से समझेंगे अगर हमें a cap चाहिए तो a vector तो हमारे पास है सबसे पहले हम लोग vector a का magnitude निकाल ले और vector का magnitude कितना होगा 2 का square plus 3 का square plus k cap का component 1 का square so it is 2 का square 4 3 का square 9 plus 1 9 रिक 10 और 4 14 square root of 14 so इसका मतलब क्या हुआ a cap जो है भाईया a cap जो है वो कैसा है a vector यानि कि 2y cap plus 3j cap plus k cap divided by a vector का magnitude यानि कि square root of 14 so a cap will be is equal to 2 upon root 14 i cap plus 3 upon root 14 j cap plus 1 upon root 14 k cap ठीक है क्या बात है वाँ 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 so this is the a cap vector अगर आपको थोड़ा सा magic देखना है तो आप देख सकते हो कि जब आप इस वेक्टर का magnitude निकालोगे न यानि कि magnitude क्या होगा scalar components का square तो यानि कि 4 बटे 14 plus 9 बटे 14 plus 1 बटे 14 और यह eventually कितना आजाएगा आपके पास 1 आजाएगा अगर आपको ऐसी check करके देखना है ठीक है unit vectors का unit vector जो होते है उसका magnitude हमेशा वन होता है हमेशा वन होता है ठीक है clear है guys जल्दी से बोलो जल्दी से बोलो तो अपने को unit vector पूछा गया था चलें भी आगे चलेंगा questions आगे कर देंगा further proceed कर देंगा very good so example number 6 भी अमने कर दिया है ठीक है now example number 7 को try करते है example number 7 को try करते है so example number 7 कैसा होगा भी यह it is find a vector in the direction of a vector that has magnitude of 7 units तो आपको direction तो यहां से लेनी है और magnitude आपको यह लेना है ठीक है अचा किसी भी वेक्टर की direction कैसे चुराते है किसी भी वेक्टर की direction होती है वो basically कुछ नहीं होती इसकी direction कौन देगा हमें a cap देगा a cap का magnitude तो वन ही होता है direction किस से मिल जाएगी a cap से मिल जाएगी so direction के लिए अपने को क्या निकालना पड़ेगा a cap निकालना पड़ेगा so basically जो हमें वेक्टर चाहिए सही माइने में जो हमें वेक्टर चाहिए वो क्या चाहिए भीया इस वेक्टर की direction में और direction क्या होगा भीया direction देखेगे हमें a cap से और magnitude है हमारे पास यह तो कहता है कि भीया कि हमें क्या चाहिए हमारा जो required vector है यानि कि हमारी जुरुवत का vector है वो क्या है इस vector की direction में साथ magnitude का vector चाहिए अपने को तो यह अपनी जो है requirement है तो अपन 7 a cap निकालेंगे अचा 7 a cap निकालना है तो इसका मतलब 7 a cap का formula तो हमें पता है a vector upon magnitude of a ठेक है तो इसका मतलब 7 upon magnitude of a कितना हो जाएगा बच्चो इस i cap का component 1 का square plus j cap का component minus 2 का square ठेक है एंड यहाँ पर आजाएगा आपका बस a vector यानि कि i cap minus 2 j cap बस आपको simplify करना है इसको तो कितना हो जाएगा बच्चो यह इस 7 upon यह दो दूनी 4 और एक 5 पांच पांच का अंडर रूट है ना अंडर रूट 5 इस i minus 2 j cap ठेक है तो इस विल बच्टर अफ 7 magnitude in the direction of a vector चेक है तो 7 upon root 5 i minus 2 j cap ठेक है बच्चो clear है क्या जल्दी से बता दीचिये perfect है very good now let us just proceed to the pause the video note it down let us just proceed to the 8th question है तो questions relatively easy है तो इसलिए करते चले जा रहे हैं आपको चीजे समझ में आ रही होगी ठेक है बस आप वीडियो को pause करके note करते वे चलिएगा बचो ना तो जिससे कि एक्जांपल note इसलिए कर लेने चाहिए with the statement example कि हम अगर जब आपने notes revise करते हैं तो हमको बता चलिए कि अच्छा इस तरह के questions पूछे जाते हैं and हमको इन ही questions को अगर हम लोग ने practice कर लिया while revising the theory तो हम लोग relatively सभी similar questions और थोड़े बत जो variation वाले questions हैं यानि कि इन से जो थोड़े से हट के questions हैं वो सभी हमसे हो जाएंगे ठीक है so find the unit vector in the direction of the sum of the two vectors तो देखिए इन दो vectors के sum in the direction of in the direction of sum of the vectors यानि कि a vector plus b vector की direction में की direction में क्या चाहिए मेरेको unit vector चाहिए unit vector चाहिए unit vector चाहिए तो काइदे में तो मेरेको a vector plus b vector का cap चाहिए बट यह लिखने का तरीका सही नहीं लगा मुझे यह लिखने का तरीका मुझे सही नहीं लगा तो मेरेको a vector plus b vector का cap चाहिए यानि कि a vector plus b vector को जोड़के जोड़ वेक्टर आएगा उस direction में मेरेको एक unit vector चाहिए यानि कि a plus b vector का cap चाहिए, so technically तो देखो मैं इसको ऐसे निकाल सकता हूँ, it is vector a plus, मैं इसको ऐसे निकाल सकता हूँ, a plus b upon magnitude of a plus b, करने को मैं ये काम कर सकता हूँ, करने को मैं काम कर सकता हूँ, but मेरे को ये थोड़ा सा अच्छा नहीं लगा, तो मैंने क्या कहा, मैंने इसको ऐसे ना लिखने की जगे, मैंने कहा कि एक काम करते हैं, let, ये जो दो वेक्टर हमने add कि हैं, इसको एक तीसरा वेक्टर माल लो, d vector, let say, ठीक है न, इसको तीसरा वे d vector का cap की जगे, मुझे d cap चाहिए, and a plus b vector की जगे, मुझे d vector चाहिए, और मुझे a plus b vector की magnitude की जगे, d vector का magnitude चाहिए, ठीक है, तो उससे क्या होगा, मैं थोड़ा simplify करके चीजों को लिख सकता हूँ, ठीक है, now, अब मिरे को अगर ये काम करना है, तो इसलिए, मुझे ये निक plus 2j cap minus 5k cap, ठीक है, plus b vector, plus क्या होगा, b vector हो जागा, so b vector is equal to 2i cap plus j cap plus 3k cap, right, so d vector will be equals to 2 plus 2, 4i cap, 2 plus 1, 3j cap, and minus 5 plus 3 minus 2k cap, ठीक है, ठीक है, ठीक है, now, d vector की direction में अपने को, d cap चाहिए, भीया, so d vector कितना हो गया, it is 4i cap plus 3j cap minus 2k cap, upon d vector का magnitude, यहनिकि 4 का square, plus 3 का square, plus minus 2 का square, so it is d cap is equals to 4i cap plus 3j cap minus 2k cap, upon 4 का square, will be what, 16, 3 का square, 9, plus minus 2 का square, 4, so d cap will be equals to, 16, 9, 25, and 4, 39, यानिकि 4 upon root 29 i cap plus 3 upon root 29 j cap minus 2 upon root 29 k cap, ठीक है, it is like this only, ठीक है, so हमने क्या कर दिया भीया, d vector क्या है, basically, a plus b vector, यानिकि हमने a plus b vector की direction में, unit vector निकाल दिया, ठीक है भीया, clear है क्या, perfectly, clear, ऐसे ही करेंगे आप लोग solve, बिलकुल, ऐसे ही करना है आपको solve, ठीक है, so यह हमने आपको बता दिया, example number 8, ठीक है, okay, further proceed करेंगे, इसको एक बार note कर लेंगे, please pause the video, note it down, oh, now, अब हमें, मजबूरी है हमारी, उसने direction ratios का question पूछ लिया, ठीक है, okay, so direction ratios का question पूछ लिया, अगला सवाल देखते है, okay, example 10 हमारे favor में है, तो हम लोग example 9 जो है, वो थोड़ा बापस आके करेंगे, example 10 हमारे favor में, example 10 हमारे favor में कैसे है, कि vector joining two points निकालना है, जो कि हमें आता है, p point के coordinates कितने है, 2, 3, 0, and p to q चलना है, so p से q की तरफ को चलना है, q point के coordinates कितने है, minus 1, minus 2, minus 4, right, so अपने को vector joining two points, यानि कि p q vector कैसा निकालेंगे, q point के coordinates में से, यानि कि minus 1, minus 2, i cap, plus, q point के coordinates में से subtract करना है, so minus 2, this is y2, minus y1, j cap, plus, z2, minus z1, यानि कि minus 4, minus 0, k cap, so यानि कि इसका मतलब p q vector will be is equals to minus 3, i cap, minus 5, j cap, and minus 4, k cap, so this is how you will find out the vector joining two points, clear है बच्चों, clear है, ठीक है न, so हमने क्या किया भी है, basically, इसको x2, y2, z2 माल लिया, और इसको अपनने x1, y1, z1 माल लिया, so क्योंकि हमको p से लेके q vector चाहिए, था न, p से q, तो अपन p q vector को क्या करते है, q point के coordinates में से, यानि कि q point के coordinates में से, p point के coordinates को घटाते है, ठीक है न, so अपनने यही काम किया भी है, और कुछ नहीं किया है, ठीक है भी है, clear है क्या, जल्दी से बोल दो न, हैं जी, perfect है क्या, जल्दी से बोल दो, very good बच्चों, अब students, बहुत ही ध्यान से देखेंगे guys, बहुत ही ध्यान से देखेंगे guys, है न, बहुत ही ध्यान से देखेंगे, further proceed करते हैं, further proceed करते हैं, चेक है, so example number 10 is this, चेक है, perfect है क्या, very, very good, है न, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, चलिए, आगे बढ़ते हैं, now students further proceed करते है example number 11 पे प्रोसीड करते है so this is the section formula का question and the vertices of a right angle triangle okay okay so now what should we learn a little bit section formula, direction ratios and direction cosines and collinearity of three points भी हम लोग सीखेंगे so if we go to our first page right the very first page बच्चो तो अगर आप बहुत इदान से देखो तो हम लोग सब कुछ पढ़ चुके हैं सभी topics पे प्रश्न भी कर चुके हैं now it's our duty to what we can say it's now our duty to study the direction cosines and direction ratios of a vector section formula and the condition of collinearity okay so यह तीन topics पढ़ेंगे हम लोग and then उनके पर questions करेंगे तो सबसे पहले तो पढ़ते हैं क्या चीज़ भी यह direction cosines and direction ratios of a vector ठीक है direction cosines and direction ratios of a vector पढ़ते हैं ठीक है फिर उसके पर सवाल करेंगे direction cosines and direction ratios का काफी use है 3D में तो हम लोग यह topic एक बार फिर से 3D geometry में भी पढ़ेंगे ठीक है लेकिन अगर जिसको आज समझ में नहीं आया उसको 3D में आज भी समझ में नहीं आएगा क्योंकि 3D में हम लोग आज कही reference की बात करेंगे ठीक है नविया so direction cosines and direction ratios of a vector direction cosines देखिए होता क्या था कि आप ऐसा माल लो direction cosines and आप ऐसा माल लो कि दो देशों का युद्ध हुआ ठीक है दो देशों का युद्ध हुआ ठीक है अब जो missile है direction cosines and direction ratios of a vector so जो missile है अब missile किस direction में छोड़ी जाए missile की direction बहुत important है पता चले कि उस देश की जगह काई और ही missile लग गई तो missile जो है राइट direction में जानी चाहिए so direction cosines and direction ratios of a vector direction cosines का थोड़ा से पहले बात करते हैं कि यह important क्यों है पढ़ना है अब बहुत ही द्यान से समझेए important एक बहुत ही अच्छा example हम लोग ले सकते है for example दो देशों में लड़ाई हुई अब एक देश जो है वो दूसरे देश में missile छोड़ रहा है so missile की direction को set करना पड़ेगा इसकी speed को set करना पड़ेगा है ना नहीं तो दूसरे देश में भी जा सकती है missile है ना फिर यह दो और बढ़ जाएगा तो यानि की यह तो एक aspect बताया हमेने ठीक है rocket को launch करते हैं हम लोग है ना कि यह आसमान में जाएगा किस direction में करना है है ना इसलिए 3D space में एक missile को या एक rocket को अपन एक vector के तौर पर मान सकते है static position में तो direction कैसे हम लोग set कर सकते हैं और लोग आपस में communicate कर सकते हैं ठीक है कि भाई direction यह रहेगी तो direction मेजर करने के लिए कोई tool होना चाहिए तो देखो two-dimensional geometry में तो tool था अगर two-dimensional geometry की बात करें तो एक line का direction हम लोग with anti-clockwise direction from the x-axis हम लोग यहां से theta का 10 measure कर लेते थे और 10 theta से हमें लाइन का slope पता चल जाता था और slope से हमें उसकी direction का idea होता था कि line basically किस direction में है और line basically कैसी है कितना inclination है with respect to x-axis but 3D geometry में क्या हो जाता है problem बढ़ जाती है 2-axis की जगे 3-axis होते है तो हमें 3-axis के reference में क्या चाहिए हमें angles measurement चाहिए ठेक है ना so basically उसी के लिए हम लोग direction ratios and direction cosines पढ़ते हैं तो they help us in the they help us they यह हम लोगों को किसी भी vector की with respect to the coordinate axis direction measure करने में हमारे काम करते हैं तो just for example let's say this is y and this is z ठेक है ना missile छोडी गई let's say missile छोडी गई let's say ठेक है this is missile अब free vector का concept है ठेक है ना direction measure करने के लिए अपन इसको यहां पर ले गए ठेक है now हमने क्या किया भीया let's say अब हम लोग x axis के साथ जो angle है उसको alpha मान रहे है y axis के साथ जो angle है उसको beta मान रहे है and z axis के साथ जो angle है उसको gamma मान रहे है ठेक है so अब अगर मैं बात करूँ कि भई अगर मैं बात करूँ क्या बात करूँ कि भई यह direction cosines क्या होते है direction cosines क्या होते cosines मतलब cos theta cosines मतलब cos theta cos theta cos theta को मतलब basically यह short form में पढ़ते हैं हम लोग वैसे पढ़ना क्या चाहिए cosine of theta है ना तो यह cosine का मतलब cos so direction cosine of a vector क्या रहेगा भया यह जो a vector ने alpha beta gamma angle बनाया है right these are the angle of inclination इनी के cos cos theta क्या क्यलाते है direction cosines so direction cosines are the cosines of the angle of inclination made by a vector with the three different coordinate axes so cos alpha cos beta cos gamma direction cosines of a vector a अब बहुत ही जान समझेगा इसको मैं in short मैं L से डिनोट कर देता हूं इसको मैं in short M से डिनोट कर देता हूं और इसको मैं in short M से डिनोट कर देता हूं और इसको मैं in short N से डिनोट कर देता हूं n से small n अब अब बहुत ही जान से समझेगा मैंने आप से इक बात कहीती क्या आत कहीती कि अगर मेरे को direction ratios चहिए है मालनो मेरे को direction ratios चहिए है अच चली एक बात समझेगा direction cosine अभी complete नहीं हुए direction cosine क्या है basically cosine of the angle of inclination cosine of the angle of inclination made by a vector with the x-axis y-axis and z-axis so these are called as direction cosines और इनको मैंने L M और N से डिनोट कर दिया अच्छा एक बहुत ही important property in direction cosines की होती है in direction cosines की होती है L square plus M square plus N square is equal to 1 अब बहुत सरे बच्चे कहेंगे कि सर ऐसा कैसे हो गया ऐसा कैसे हो गया यह स्क्वार्स direction cosines देखो यह मैं क्या कर रहा हूं यह property क्या करी है कि direction cosines के squares का sum 1 होता है इस बात को short में ऐसे लिखा है long format में लिखना है तो इसका मतलब यह है long format में इसका मतलब क्या है यह है वो तो मैंने short form में लिख दिया वो तो मैंने short form में लिख दिया अच्छा अब students बहुत ही ध्यान से देखेंगे यह ऐसा हुआ कैसे मैं आपको थोड़ा feel कराता हूं मैं आपको थोड़ा feel कराता हूं let's say एक काम करते है यह जो point है यह जो point है P यह x, y, z है ठीक है तो इसका मतलब अगर मैं एक perpendicular डालू यहाँ पर यह वाली जो length है यह y-axis है यानि कि यह वाली जो length है यह small y हो जाएगी और let's say अब मैं cos beta की बात करता हूं तो cos beta कितना हो जाएगा base upon hypotenuse hypotenuse कितना होगा vector a magnitude ठीक है vector a magnitude ठीक है बहुत अच्छी बात है similarly अगर मैं ऐसा निकाल रहा हूं तो similarly cos alpha कितना हो जाएगा cos alpha कितना हो जाएगा x upon magnitude of a and cos gamma कितना हो जाएगा it is z upon magnitude of a similarly है ना वो figures हम लोग बना नहीं पाएंगे बड़ अगर आप x-axis को इस direction में लोगे तो आप feel कर पाऊगे z-axis को इस direction में लोगे तो आप feel कर पाऊगे ठीक है so यह हो गया भीया अच्छा अब इक बात समझेगा बहुत ही द्यान समझेगा वेक्टर एक अगर मैं बात करूँ तो वेक्टर ए होगा कैसा है ना वेक्टर ए बेसिकली कुछ नहीं है पी पॉइंट का पोजिशन वेक्टर है so it is x i cap plus y j cap plus z k cap और अगर मैं वेक्टर एका magnitude की बात करूँ तो it is is equal to nothing but under root x square plus y square plus z square और अगर मैं इस magnitude of vector a का square कर दूँ तो it will come out x square plus y square plus z square अब बच्चो बहुत द्यान से देखना अब बच्चो बहुत ही द्यान से देखना अगर मैं इन तीनों quantities के square को add कर दूँ तो हैनि कि cos alpha कितना है ये इसका square कितना होगा और cos beta का square कितना होगा it is y square upon magnitude of a square and cos gamma कितना है z upon a तो यानि कि z square upon magnitude of a square अगर आप इसको LCM ले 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 तो magnitude of a square is equal to x square plus y square plus z square and अभी अभी मैंने आपको बताया कि magnitude of a square कितना है it is x square plus y square plus z square ठीक है so उसकी value कितनी आजाएगी 1 आजाएगी तो मैंने आपको डिराइव करके भी बता दिया है डिराइव करके भी बता दिया है लेकिन क्या derivation important है सर नहीं आपकी जिग्यासा जो है कल को आप यह नगाओ कि सर आपने यह नहीं बताया यह L square plus M square plus N square one क्यों होता है तो आपको यह नहा हो इसलिए मैंने बता दिया है अदरवाइज आपको तो क्या करना है आपको तो एक बर इसको note कर लो pause the video note it down आपको तो सही माइने में तितनी बात याद रख ली है आपको तो सही माइने में सिर्फ इतनी बात याद रखनी है कि sum of these squares of the direction cosines is equal to one okay, derivation is not important now the direction cosines जो है वो हमने आपको बता दिया अब direction ratios क्या होते हैं तो direction ratios की बात करेंगे भी या direction ratios direction ratios of a vector तो कहते हैं कहते हैं बच्चो क्या कहते हैं क्या कहते हैं क्या कहते हैं कि भाईया दुनिया में ऐसे तीन नंबर इना मीना डिका इना मीना डिका यानि कि दुनिया में ऐसे तीन नंबर त्री नंबर्स वो तीन नंबर्स कुछ भी हो सकते हैं कि वो तीन नंबर कुछ भी हो चकते हैं A B and C तीन नंबर किस असाब से वहने चाहिए कि वह तीन नंबर का जो रेशो है किस के साथ L, M और N के साथ वह प्रपोर्शनल हो यानि कि वह रेशो एक्वल हो तो एसे तीन नंबर A, B, C को there are three numbers ABC such that A upon L equal to B upon M equal to C upon N then ABC are called as direction ratios are direction ratios तो ऐसे तीन नंबर्स फिर से समझना ऐसे तीन नंबर्स ऐसे तीन नंबर्स जो erection Cosines के साथ LMN के साथ proportional हो जाते हैं ऐसे तीन नंबर्स को हम लोग क्या कह सकते हैं direction ratios कह सकते हैं तो ये ABC ऐसे दुनिया में तीन नंबर्स जो LMN के साथ proportional हो जाएं देर कॉल्ड एज देरीक्षिन रेशोस धिर कॉल्ड आज डिरीक्षिन रेशोस ठीक है बच्छों, clear है क्या, they are called as direction ratios, ठीक है, perfect है क्या, जल्दी से बताएगा, हम, है जी, जल्दी से बता दो भाई साब, तो direction cosines and direction ratios का एक बहुत ही finest explanation मैंने आपको दिया है, ठीक है, so these three numbers, a, b, c, are called as direction ratios, if they are proportional with the direction cosines, ठीक है, तो फटाफट से इसको note करेंगे, अच्छा, अब ये तो हमने आपको बताएगा, direction cosines and direction ratios, ठीक है, अब जो दूसरी चीज मैं आपको बताने वाला हूँ, वो क्या है, कि भाई, दूसरी चीजों मैं आपको बता रहा हूँ, वो मैं ये बताने वाला हूँ, कि अगर कभी आपके पास कोई vector दिया हुआ है, उसके direction cosines and direction ratios आप कैसे निकाल सकते हूँ, ठीक है, अगर कभी आपके पास given vector है, तो उसके direction ratios and direction cosines हम लोग कैसे निकाल सकते हैं, इस पर बात करते हैं, फ़र आफट से प्लीज पॉस्ट वीडियो, नोट इट डाउन, चलिए, तो, for a given vector, for a given vector, for a given vector, a vector, यानि कि a vector कैसा है, let's say, x i कै प्लस y j कै प्लस z कै कै, तो कहते हैं कि direction ratios अगर आप से कोई पूछ ले, क्या पूछ ले, direction ratios of a vector, so basically वो कुछ नहीं होगा, direction ratios of a vector will be equal to scalar components of a vector, scalar components of a vector के equal होंगे, मतलब, अगर आप से direction ratios of a vector पूछे गए, तो वो क्या हो जाएगा, basically, scalar components of a vector, यानि कि x, y and z, so these are the direction ratios of a vector, ठीक है, so कभी भी दुनिया में अगर आपके पस कोई vector है, और आप से पूछे गए हैं कि direction ratios बता दो, तो आप क्या कहोगे, कि भईया, उसके vector के scalar components ही क्या होंगे, direction ratios हो जाएगे, तो direction ratios के तौर पे आप क्या कर सकते हो, इस particular, है न, vector के, क्या आप दे सकते हो, scalar components आप दे सकते हो, x, y and z, so किसी भी vector के, अगर आपको direction ratios चाहिए, तो आप उसके scalar components लिख सकते हैं, x, y and z, फिर आप से अगर पूछे कि direction cos बता हो भाईया, तो direction cos of a vector, तो देखे, direction cos of, बहुत ध्यान समझना, direction cos अगर उस vector के चाहिए हमें, ठीक है, तो हम उस vector के unit vector के scalar components देंगे, यानि कि scalar components of, scalar components of a cap, यानि कि अगर किसी vector के हमको direction cos चाहिए, तो हम उस vector का सबसे पहले क्या निकालेंगे, a cap निकालेंगे, a cap कितना हो जाएगा भीया, a cap कितना हो जाएगा, a vector upon magnitude of a, यानि कि, x i cap plus y j cap plus z k cap, right, upon magnitude of a कितना हो जाएगा, it is x square plus y square plus z square, ठीक न, so basically a cap के scalar components क्या हो जाएगे, it is x upon x square plus y square plus z square, and plus, this much of i cap, this much of i cap, plus y upon under root x square plus y square plus z square, right, j cap plus z upon under root x square plus y square plus z square, ठीक है, so इसका मताब हमने क्या का आप से, कि अगर कभी भी a vector के direction cosine से निकालने को बोले, तो आप उसी vector के, unit vector के scalar components बता सकते हो, so is killer components of a cap, so is killer components of a cap क्या होंगे भी या, देखिएगा, पहुत ध्यान से ये, it is x upon under root x square plus y square plus z square, ठीक है न, y upon under root x square plus y square plus z square, and z upon under root, इस quantity को उपर लेके चलते हैं, ठीक है, यह right है, okay, so z upon under root x square plus y square plus z square, ठीक है भी या clear है क्या, perfect है भी या, जिस देखिए जराजा, है, for a given vector, a vector, for a given vector, a vector, direction ratios of a vector क्या होंगे, उसके vector के scalar components, और direction cosines कैसे होंगे, उसी vector के unit vector के scalar components, ठीक है, so this is how you can write the direction ratios and the direction cosines of a vector, ठीक है, चलिए, तो फटा फट से बच्चों, ये तो हमने यहापे unit vector निकालके दिखाया आपको, ये तो हमने आपको एक unit vector निकालके दिखाया आपको, ठीक है, ओके, अब बच्चों बहुत ही ध्यान से समझेंगे, अब इतनी जानकरी जब आप note कर लोगे, तो हम लोग एक questions करेंगे, एक question करेंगे, जो direction ratios and direction cosines पे based question था, ठीक है, ठीक है, अब students बहुत ही ध्यान से समझेंगे, बहुत ही ध्यान से समझेंगे, इसको नोट कर लिया आपने, चलिए, तो वो question जो था, आमने छोड़ा था, example 9, तो उसने कहा, उसने कहा भया कि a vector हमारे पास क्या है, i plus j minus 2 k cap, है न, यही है भया, अच्छा, उसने अब से कहा भूचा, direction ratios बताओ, तो direction ratios, जिसको हम लोग dr से भी denote कर देते हैं, direction ratios of a vector कितना होगा भया, i cap का scalar components 1, j cap का scalar component 1, and k cap का scalar component minus 2, ठीक है, clear है भया, ज़र आप बहुत ज्यान से देखेंगे, a vector कितना है हमारे पास, i cap plus j cap minus 2 k cap, so basically हमने आपको बताया कि i cap का scalar component 1 है, j cap का भी scalar component plus 1 है, और k cap का scalar component minus 2 है, ठीक है, अब आपसे पूचता है direction cos, तो direction cos of a vector अगर आपको चाहिए, तो कितना, किसके एकवल होगा, scalar components of, scalar components of a cap, a cap का scalar components, so a cap का scalar component अगर आपको चाहिए, तो सबसे पहले तो आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे, side में मैं आपको a cap निकाल के दिखाता हूँ, तो a cap कितना हो जाएगा बच्छो, a cap will be a vector upon magnitude of a vector, that means a vector is i plus j minus ka 2k cap, upon under root i cap का component 1 ka square, j cap का component 1, 1 ka square, plus k cap का component minus 2 ka square, so it is a cap is equals to i cap plus j cap minus ka 2k cap, upon under root 1 ka square 1, 1 ka square 1, और plus minus ka 2 ka square 4, 4 एक 5 और 6, तो a cap कितना हो जाएगा, it is 1 upon root 6 i cap plus 1 upon root 6 j cap minus 2 upon root 6 k cap, right, so a cap के scalar components को आप कैसे लिख सकते हैं, direction cosines of a vector के तौर पे, यानि कि 1 upon root 6, ठीक ना, 1 upon root 6, 1 upon root 6, ठीक ना, 1 upon root 6, and minus 2 upon root 6, ठीक ना, so direction cosines, generally, क्या होता भी या, generally, direction cosines को हम लोग कैसे denote करते हैं, L, M, N से, तो यह हमारा L value हुआ, यह हमारा M value हुआ, और यह हमारा N value हुआ, ठीक ना, इस आर दा L, M, N value, और अगर आपको check करना है, क्या, कि L square plus M square plus N square 1 होता है, कि नहीं होता है, तो आप check भी कर सकते हो, check भी कर सकते हो, बट यह किस की value है, L, M, N की, direction cosines को हम लोग कैसे denote करते हैं, L, M, N से, ठीक है, और direction ratios को हम लोग कैसे denote करते हैं, A, B, C से, ठीक है ना, A, B, C से, अच्छा, एक चीज़ ऑब्जर्व करने वाली है, एक चीज़ ऑब्जर्व करने वाली है, direction ratios को मैंने आपको बताया था, कैसे, कैसे हम लोग जो है, direction ratios को denote करते हैं, B denote it from, A, B, और C से denote करते हैं हम लोग, ठीक है, A, B, और C से, अब बच्चों, direction cosines के साथ proportional है, direction ratios and direction cosines पर लोगे, पर हम लोगों को, exercise के अदरускन मिलेंगे, उनको भी करेंगे, तो और बेटर Clarity से चीज़े, clear होंगी ठीक है बच्चो फटाफट से इसको note करिएगा बच्चो प्लीज फटाफट से note करिएगा अब मैं आपको direction ratios and direction cos में एक बहुत ही important relation भी बताऊंगा कि भाई आगर कभी direction ratios दिये हुए है ठीक है अगर आपको direction ratios दिये हुए है तो आप direction ratios कैसे निकाल सकते हैं तो आप direction ratios कैसे निकाल सकते हैं तो बहुत ही महत्पूर्ण relation में आपको बताऊंगा एंदेन उसके बाद हम लोग section formula पे चलेंगे and then section formula पे जाके section formula पढ़ेंगे हम लोग ठीक है, section formula पढ़ेंगे, and section formula के उपर question करेंगे, section formula के उपर question करेंगे, and then जाते जाते फिर हम लोग एक last question करेंगे, collinearity के उपर, ठीक है कि भाज को लिनियर्टी की किया condition है और direction ratios हमारी किस तरीके से मदद करते हैं किस तरीके से मदद करते हैं ठीक है चलिए तो आएए वापस चलते हैं लोग अपना direction ratios and direction cosines पे ठीक है यहां तक हमने आपको पढ़ा दिया था अच्छा अब स्टूडेंट्स बहुत ही ध्यान से देखिएगा कभी अगर आपको मान लो direction ratios given है क्या given है direction ratios given है right a b and c और आपको क्या निकालने है direction cos निकालने direction cos निकालने आपको आपको दिया वा क्या है भाईया direction ratios उसको short form में कैसे लिखते हैं लिखते हैं भाईया DR के तौर पर ना DR direction ratio ठीक है तो direction ratio को मैं कहीं बार DR लिखूँगा direction cosine को मैं DC लिखूँगा तो आप समझ जाना अच्छा बचो बहुत ध्यान से समझना कि direction ratios अगर given है और direction cosine निकालने हैं तो simple formula याद कर लो it is L यानि की L equals to A upon इन तीनों के squares का sum का अंडर root ठीक है M equals to B upon इन तीनों के squares का sum अंडर root and N is equals to C upon अंडर root A square plus B square plus C square ठीक है तो ऐसे करके अपन direction cosine निकालते हैं ऐसे करके क्या निकालते हैं अपन direction cosine निकालते हैं ठीक है clear है भाई जल्दी से बोल दो perfect है क्या very good बच्चो अब बच्चो बहुत ही ध्यान से समझेगा ठीक है अब बच्चो बहुत ध्यान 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 से समझेगा अब अगर हमारे पास direction अच्छा देगे यह आया कैसे इसका दूसरा तरीका क्या है अगर कोई मेरे से पूचे का सर शॉर्ट फॉर्म बताईए थोड़ा सा यह याद ना करना पड़े तो देखो कुछ नहीं करना फि यह आपको वेक्टर के स्केलर कॉंपोनेंट दिये हैं लेट सेवेक्टर आर वेक्टर है अब इसका मतलब आप और कैप निकाल लो यह श्रॉर्ट्टर अपन मगनिटूड अफे मेगनिटूड ओर वेक्टर थेक़ना यानि कि ए-ई-इक है प्लस bj कैप लस c- एक है अपन root a square plus b square plus c square यानि कि r cap के scalar components क्या हो जाएंगे r cap ऐसा हो जाएगा ठीक है ठीक है भी या ऐसे हो जाएगा और इसी के ही अगर आपको scalar components देखिए unit vector के scalar components ही क्या होते हैं direction cosines होते हैं यूनिट vector के scalar component क्या होते हैं direction cosines होते हैं तो यानि कि यही आपका l हो गया li cap यही आपका mj cap यही आपका nk cap ठीक है तो unit vector के unit vector के यह बेसिकली r cap लिख रहा हूं मैं क्या होते हैं तो यही value l की होगी यही value m की होगी और यही value n की होगी इसलिए हमने यहां पर lmn ऐसे लिख दिया है तो यह एक लॉजिकल प्रोसेस है जहां से आप आ सकते हो बट मैं कह रहा हूं कि अगर इतना लंबा क्यों जाना या direction ratios दे रखे हैं तो सिधा direction cos के लिए सिधा formula याद कर लो न क्या problem है एना formula याद कर लो चलिए तो अब अगर हम लोग direction cos हमको given हूँ है ठीक है यह पूरा whole process तो आपको पता ही है कि बहुत यह direction ratios दिये वेते हैं वहां से वेक्टर बना लिए वेक्टर से unit बना लिए और unit vector से हमने उसके scalar components उठा लिए और यहाँ पर direction cos बना दिया चलिए तो अब अगर हमको क्या दिया हूँ है अगर अब हमको क्या दिया हूँ है direction cos given है मान लो हमें क्या given है बच्चो direction cos given direction cos given dc is given L Mr. Doncs और हमको क्या निकालना थै direction ratios निकालने है दो find क्या निकालने है direction ratios निकालने रहे दे च्ना यारे बेट्रेश्टे स necessarily दिया में ए इसे 3 नमबर होते हैं जो अ यह рक्ष्टा कोसाइन के साथ क्या प्रोर्पोर्शनल होंगे बेसिकली हमें A,B,C निकालना है ना याँ Direction Ratio निकालना है Warren और ये वामें। यह समें गिवनना हैं याँ टिởेक्षेसं राठी ये में ख茁नन हैं किसी चीज़ के एकवल तो होंगे ना बया है ना and where k is let's say a non-zero scalar k is a non-zero scalar तेक है अब students बहुत ही ध्यान से देखिएगा जब मैं इसको इसको compare करूँगा तो a is equals to kl आएगा b is equals to score इसको compare करूँगा तो यहने कि b equals to km आएगा and c is equals to k आएगा अब यह k क्या है k दुनिया का कोई भी non-zero real number हो सकता है अब मेरी बात सुनो आपका मन करेगा k की value 2 ले लोगे आपका मन करेगा k की value 3 ले लोगे आपका मन करेगा k की value 4 ले लोगे आपका मन करेगा k की value 5 ले लोगे तो यानि कि इसका मतलब तो जब जब आपके का वेल्यू बदलोगे आपको डिफरेंट डिफरेंट डिरेक्शन रेशोस मिलेंगे तो इसका मतलब एक वेक्टर के कहीं सारे डिरेक्शन रेशोस हो सकते हैं यानि कि एक वेक्टर के कितने डिरेक्शन रेशोस हो सकते हैं infinite direction ratios, a vector have infinite direction ratios, एक vector के दुनिया भर के direction ratios हो सकते हैं, आप के की value बदलते रहो, है ना, आप के की value बदलते रहो, आपको infinite direction ratios मिलते रहेंगे, टेंहाई अच्छा नज एक वेक््टर के कितने डिरेक्शंग कोसाइन हो सकते हैं देखें हैं डिर्षेजस कोसाइन एक ही रहेंगे ल, एयंगर न so vector can have one set of direction cosines a vector have one set of a vector have one set LMN right of direction cosines direction cosines उसके vector के क्या रहते है एक ही set रहता है LMN ठीक है भया clear है बया जल्दी से बोल दीजिए ठीक है अच्छा यहां पर एक चीज और थोड़ी सी गोर करने की है तो direction ratios तो आप निकाल दोगे के की value कुछ भी रख दोगे अच्छा अगर कि आप के की value 1 ले लेते हो तो दुनिया में एक case ऐसा भी होता है जब direction cosines जब direction ratios direction cosines के equal हो जाते हैं हमेशा नहीं होते हमेशा नहीं होते हमेशा नहीं होते अगर के की value 1 ले लोगे तो direction ratios और direction cosines equal हो जाएंगे क्योंकि सास भी कभी बहुत थी तो क्योंकि direction cosines कभी तो direction ratio थे तो सिर्फ एक case में है ना दुनिया में सिर्फ एक case ऐसा हो सकता है तो अगर आपसे question पूछा जाए अगर आपसे question पूछा जाए कि क्या direction cosines direction ratios हो सकते हैं हां एक case होता है क्या direction ratios direction cosines हो सकते हैं हां एक case ऐसा हो सकता है ठेक है तो ऐसा दुनिया में तो अब next क्या है नेक्स्ट क्या है नेक्स्ट है हमारे को अब हमें section फॉर्मला पढ़ना है तो यहां पर हम लोग direction cosines and direction ratios करा है ठीक है एक example था वो भी हमने करवा दिया है एंड आप conceptually इस चीज को समझें जब हम लोग exercise के questions करेंगे तो फिर से हम लोग इन चीज़कों का reference लेके और further questions करेंगे ठीक है so let us just proceed to the example कौनसे वाला example भी है जो है वो वेक्टर में हम यहां पर आपको कराने जा रहे है ना that is called a section formula ठीक है बच्चों clear है क्या चलिए तो section formula पढ़ते हैं चलिए students तो अब हम लोग section formula पढ़ेंगे ना section formula के basically 3 variant होता है थोड़ा समझने की कोशिश करेगा तीन ओ वेरियंट को ठीक है आगे भी आपको काम आता ही है so section formula में basically सबसे पहले पढ़ते हैं आप इंटर्नल डिवाइड फॉर्मला इंटर्नल डिवाइड फॉर्मला पढ़ते हैं इसमें क्या कर रहा है एक point r है वो डिवाइड कर रहा है pq line को r divides pq in m ratio n internally so statement क्या है भिया r divides pq in m ratio n internally है na so r किसको डिवाइड कर रहा है pq line segment को तो let's say p point है यह right यह q point है और there is a sum point r वो pq line को m ratio n में divide कर रहा है तो इसका मतलब समझ के चलिएगा कि अगर इस वाली बात का क्या मतलब है इस वाली का मतलब है कि p r upon r q का ratio m ratio n दिया हुआ है इस वाली बात का मतलब यह है अच्छा अब मान लीजिए आपको दे रखा है कि यह p vector का जो position vector है वो a vector है q point का position vector let's say b vector है तो आपको अगर r point जिसने p q line को m ratio n में divide किया है तो r point का अगर आपको position vector चाहिए तो r vector बराबर m b vector बहुत ज्यान से देखेगा m b vector plus n a vector upon m plus n सो ऐसे करके अपन आर वेक्टर का r point का position vector निकालते हैं ठीक है ना सो ऐसा कुछ आपको धिहान आगेगे कि हां हां सर दसवी class में हमने कुछ ऐसा ही पढ़ा था सर जी है ना सो इस दा section formula का internal divide case नाव अब हम लोग section formula का midpoint case पढ़ेंगे ना क्या पढ़ेंगे बच्छों midpoint case सो second case क्या है midpoint case midpoint case so r divides pq बहुत दियान समझेगा r divides pq r divides pq r divides pq at mid r divides pq at mid सबसे पहले अगर बहुत दियान से देखेगा मान के चलिए यह pq line है तो r इसके midpoint पे है r इसके midpoint पे है यानिकि r क्या है? midpoint है जब midpoint होता है तो basically अगर आप बहुत दियान से देखेंगे तो यह जो और यह है यह 1 ratio 1 में divide हो जाएगा किस में divide हो जाएगा? 1 ratio 1 मे सो अगर p point का position vector let's say a vector है and q point का position vector let's say b vector है so r point का position vector let's say r vector है r point का position vector कितना है? it is r vector then r vector because of r is the midpoint then we will write r vector equals to 1 into b vector plus 1 into a vector upon 1 plus 1 m plus n यहनिकी 1 plus 1 2 so technically a plus b vector upon 2 भी लिख देते हैं हम लोगा so अगर कोई point किसी 2 point को join करने वाली line के mid पे divide करता है तो उस point का position vector क्या होता है? end points के position vector का addition upon 2 so यह जो formula है वो हमें मिलता है किससे internal divide case से मिलता है then let us come to the third case which is external divide case बच्छो क्योंसा case है यह? this is your external divide case this is your external divide case right है बच्छो जल्दी से बोल तो external divide case ठेक है? external divide case होगा अब बच्छो बहुत ही न्याद समझेगा मानके चलिए अब यह external divide कैसा होता क्या है? इसको जरा feel करेंगे r divides pq r divides pq in m ratio n externally so external divide कोई भी चीज़ किसी को externally कैसे divide कर सकते है? जरा इसके बारे में बात करेंगे यहाँ पर भी जो बात हो रही है r divides pq in m ratio 1 इसका मदलब यह है कि pr ratio rq आपको m upon n की value दे रखिए ठेक है? and सही माइने में अगर हम लोग figure की बात करें let's say m is greater than n कुछ भी हो सकता है m n से बढ़ा हो सकता है m n से छोट हो सकता है now अब कोई point r है जिसने pq को externally divide किया m ratio n में so externally मतलब यहाँ पर मानलो अगर r point लेते हैं so यह pr यादि कि r point का जो length है वो from p point to the length from q point इसके ratio की बात चल रही है यह m है यह n है ठीक है न r p जो है m है और r q जो है वो n है ठीक है न so let's say हमने इसको join भी कर दिया मालो ठीक है so अगर p point का position vector let's say a vector है q point का position vector let's say b vector है then in that case r point का position vector r vector कैसे निकाल पाएंगे it will come out as m b vector minus n a vector है तो ऐसे आपको थोड़ा feel करना है upon m minus n तो ऐसे ही using section formula we can find out the position vector of a point which externally dividing a particular line in m ratio n ठीक है so this is the section formula के तीनो variants मैंने आपको करा दिये है now let us just proceed कि भी एक question करते है एक question करते है ठीक है so अब एक question करेंगे हम लोग आइए जड़ा question करते है very good okay so note कर लेगा please pause the video note it down चलिए so example number 11th की बात करते है हम लोग 11th example की बात करेंगे guys जल्दी से बोल दो so example number 11th की अगर हम लोग बात करेंगे consider the two points P and Q with the position vector O P vector and O Q vector so two points है भया P और Q ठीक है और P point का position vector जो है वो O P vector है यानि कि this vector is is P point का position vector है 3 A minus 2 B vector ठीक है and is Q point का position vector है A vector plus B vector oh my god ठीक है find the position vector of a point R अब देखेगा बहुत ध्यान से दो cases है ना तो मैं पहला case solve कर रहा हूँ find the position vector of point R which is dividing which is dividing अब बहुत जान से देखेगा उसने कहा कि पहले case में R divided P Q into ratio 1 internally है ना पहले case में वो यही बोलना चाह रहा है भी है यानि कि P R upon R Q is 2 upon 1 ठीक है ना यानि कि R कहीं मैं यहां पर ले लूँगा ठीक है भया जल्दी से बोल दीजिए यह ना यानि कि this is 2 and this is 1 अगर मुझे 2 B Vector माइनस 2 B Vector है ना क्या किया किती पाबलिक अगर सो बच्चों बहुत ध्यान से देखेंगे 2 A plus 2 B ठीक है ना इसको पूरा थोड़ा अच्छे से स्वाल कर लेते है यार की गाल है पाजी कर दो ऐसे ही 3 A Vector माइनस 2 B Vector अपान 3 2 B Vector से 2 B Vector गया and you will get 5 A Vector अपान 3 5 by 3 A Vector ठीक है 5 by 3 A Vector क्लियर है बच्चों क्लियर है क्या जल्दी से बताएगा we have to solve this second part of it second part of it second part कितना हुआ second part में वो क्या कह रहे है कि भईया R divides PQ in into ratio 1 externally externally जल्दी से देखिए R divides PQ into ratio 1 externally ठीक है so अगर आप बहुत दियान से देखेंगे so R point कितना भी है इसका मतलब क्या है PR upon RQ की value 2 to 1 है and externally का case है externally case है figure बनाना जरूर यह कैसर मैं बना देता हूँ आप नहीं बनाना चाहते तो कोई बात नहीं यह जो length है PR वो 2 होगी और यह जो length है QR वो 1 होगी ठीक है so मुझे R point का position vector चाहिए तो बच्चों देखो क्या होगा it is it is कहते है कि R point का position vector is MB vector ठीक है minus NA vector ठीक है upon 2 minus 1 तो 1 so R vector will come out as 2 A minus 3 A minus A vector और 2 B plus 2 B यानि कि minus 4 B vector clear है बच्चों जल्दी से बोल दीजिए so minus A vector plus 4 B vector ऐसे करके आपके पसांतर आ जाएगा clear है बच्चों जल्दी से बताएगा perfect है very good so यहां पर हमने आपको section formula लगाना सिखा दिये कि section formula basically लगता कैसे है अब students जरा बहुत ही ध्यान से समझीएगा last topic discuss करने जा रहे है चोटा सा topic है collinearity का and then we will do one more example based on the right angle triangle and then उसके बाद we are good to go we will proceed to the next lecture ठेक है चलिए students तो अब हम लोग बात करेंगे collinearity of 3 points collinearity of 3 points collinearity of 3 points जरा वच्चों सबसे पहले collinearity समझने के लिए एक चीज़ समझेगा एक चीज समझेगा इस collinearity को समझने से पहले एक चीज़ समझेगा कभी अगर आपका कोई एक वेक्टर दूसरे वेक्टर का scalar multiple है यह दोनों वेक्टर कैसे होंगे collinear होंगे collinear यह चीज़ समझ के चलिए आप ठीक है सो collinearity of 3 points में अगर लेट से हमारे पास 3 points है तो इसको collinear दिखाने के तरीके क्या है देखे तरीके बहुत सारे है 2D में हम लोग क्या करते थे जब 2D geometry चलती थी तो 3 points को collinear दिखाने के लिए हम लोग कहते थे slope of a b equal to slope of b c ऐसे करके और हम कहते थे b point and b point common है सो यहां से क्या होता था हम लोग एक चीज़ से establish कर पाते थे कि यह a b और b c के slope equal तो a b और b c parallel और b point common तो इसका मतलब a b c collinear points लेकिन यहां पर 2D नहीं 3D geometry है तो slope का इस्तमाल कर नहीं कर पाएंगे अच्छा एक दूसरा तरीका हम लोग इस्तमाल करते थे कि भी a b length plus b c length अगर बराबर a c length के हो जाए then a b c are collinear points तो एक तरीका यह भी होता था लेकिन यह तरीका थोड़ा सा length दी है आपको 3 line segments के length लिकालने पड़ेंगे अब आसान तरीका क्या है आसान तरीका क्या है कि आप किनी भी 2 points को join करते वह आप vector बना लो ठीक है आप a b vector बना लो और आप b c vector बना लो अगर a b vector है ना तो यानि कि collinearity की पहली condition a b vector is equal to lambda times b c vector आ गया तो इसका मतलब 2 vector क्या होंगे collinear होंगे एक के साथ दूसरे collinear होंगे ना कि same line के parallel होंगे तो यहां से एक वाद समझ में आती है कि a b vector and b c vector are collinear अच्छा अब 2 vectors अगर collinear हो गए यह a b vector है देखिए यह वाला a b है और यह वाला b c है और मेरा यहां पर b है b तो यह a b vector यह b c vector और b point common हो गया यह point जो है common है तो situation कुछ ऐसे चल रही है यह a b vector और यह b c vector लेकिन b point क्या है भया common है ठीक है न तो इसका वालब यह a b था और यह b c था तो इसका वालब b point common है तो इसका वालब a b and b c are collinear and b point is common b is common hence it implies a b and c are collinear points a b and c are collinear points ठीक है ठीक है, ओके, तो यह 3 पॉइंट्स को कॉलिनेर दिखाने का तरीका है, ठीक है, अच्छा, और एक छोटी सी कंडिशन और बताना चाहता हूं आपको, हलाकि आगे भी बता सकते हैं, फ्यूचर में भी बताएंगे आपको 3D Geometry में, बट यहां पर छोटी सी कंडिशन और लिख कि, if a vector and b vector are collinear, है न, देखेंगा बहुत दिखान से, if a vector equals to a1 i cap plus b1 j cap plus c1 k cap and b vector equal to a2 i cap plus b2 j cap plus c2 k cap if a vector and b vectors are like this, थेखेंगे न, if a vector and b vector are like this, then, बहुत दिखेंगे न, if a and b are collinear, it implies their direction ratios are proportional, direction ratios are proportional, so, यह basically कुछ नहीं है, यह collinearity of two vectors की condition ही बता दी मैंने, कि अगर दो vectors collinear हैं, तो उनके direction ratios proportional होंगे, मतलब, it implies a1 upon b a2, मतलब इसका मतलब क्या है बच्छो, कि अगर दो vectors collinear हैं, इसका मतलब यह है, कि a and b are collinear if, are collinear if, if the direction ratios are proportional, if a1 upon a2 equals to b1 upon b2, is equals to c1 upon c2, so, in terms of direction ratios में, हमने दो vectors की, points की नहीं करा हूं मैं, दो vectors की collinearity बता दी है, so, इसका मतलब, in this case, here, यहाँ पर, अगर आप बहुत ही ध्यान से देखेंगे, तो 1 upon 2, 2 upon 4, and 1 upon 2, because direction ratios are proportional, it implies a vector is collinear with the b vector, है ना, तो यानि कि मैंने दो vectors की collinearity का आपको एक, दूसरा condition भी बता दिया, ना, so, यानि कि this is the, अगर हम लोग बात करें, so, this is condition for collinear vectors, है ना, तो यहाँ पर लिख देते हैं, condition for collinear vectors, condition for collinear vectors, so, collinear vectors की condition जो है, यह second number की है, ठीक है, पहली number की यह थी, condition for collinear vectors, condition for collinear vectors, यह पहली condition थी, ठीक है, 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 तो यहाँने आपको collinearity of the three points, and condition for the collinear vectors भी पढ़ा दिया है, अब लास्ट केशन आप इस पर्टिक्लार इंट्रोड़क्शन पढ़ेंगे, अब लास्ट केशन थी, एब लास्ट केशन रखाए, अब लास्ट क्वेशन थी, वेटलिस का अगर और किसूंज पदो मुझे नहीं पता लेकिन अगर कवी भी किसी पॉइंट के आगे अगे इक वेक्टर देना रखा है किसी पॉइंट के अगए अगर कोई वेक्टर देills आखा बट बी पॉइंट के अलावा भी कही राइट अंगल बैठ सकता है, बी पॉइंट पे इस बी पॉइंट का पॉइंट का पॉइंट वेक्टर 1-3-5, तो पॉइंट सुझेंगे 1-3-5, एंड सी पॉइंट पे अपन लिख सकते हैं 3-4-4, यह रफ फिगर हैं, मुझे नहीं पता, ए पे भी राइट अंगल हो सकता है, बी पे भी राइट अंगल हो सकता है, सी पे भी, सो हमेशा कभी भी राइट अंगल ट्राइंगल प्रूव करना है, सो आप तीनों साइड्स की लेंग्द निकाल दो, तीनों साइट्स की लेंग्द निकाल दो A B Vector, B C Vector की लेंग्द और A C Vector की लेंग्द ठीके ना तो यहाँ पे अगर आपन A B Vector निकालना चाहे तो इस चाहे तो आप डिरेक्ट डिस्टेंस फॉर्मला से डिस्टेंस निकाल दो A B B C और A C बट मैं क्योंकि वेक्टर है तो इसलिए मैं वेक्टर की फॉर्मेट में करना चाह रहा हूं तो 1 माइनस 2 माइनस का I cap माइनस 3 प्लस 1 माइनस का 2 माइनस का 2 J cap माइनस 5 माइनस 1 माइनस का 6 K cap देन B C Vector विल बी वाट इस 3 माइनस 1 2 I cap माइनस 4 प्लस 3 माइनस का J cap एन माइनस 4 प्लस 5 इस प्लस का K cap एन A C Vector विल बी इक्वस टू इस 3 माइनस 2 I cap माइनस 4 प्लस 1 माइनस 3 J cap एन माइनस 4 माइनस 1 माइनस का 5 K cap एक बार देख लेना आप लोग कुछ गलती तो नहीं होगी है यहाँ पर दिखा ही दे जाएगा So A B Vector का Magnitude is माइनस 1 का SQUARE 1 माइनस 2 का SQUARE 4 and माइनस 6 का SQUARE 36 So it is root 41 आजाएगा ठेक है B C Vector का Magnitude कितना हो जाएगा It is 2 का SQUARE 4 माइनस 1 का SQUARE 1 प्लस 1 का SQUARE 1 It is root 6 आजाएगा And A C Vector का Magnitude कितना है भी हा It is 1 तो 25 और 26 और 9 पच्छिस पैट इसे न अंडर रूट 35 ठीक है तो अब साफ साफ बच्चों clearly what we can say it is we can say कि भया BC square plus AC square is equals to AB square so सही माइन में AB आपका hypotenuse होगा तो यानि कि correct figure क्या होगी आपकी correct figure क्या होगी आपकी AB आपका hypotenuse है so C पे right angle triangle बैठेगा ठीक ना correct figure कुछ ऐसे बनेगी so yes it is the these are the vertices of the right angle triangle ठीक है चलिए तो we have tried very well to understand this exercise introduction I hope चीजे सभी को clear होंगी बेहितरीन तरीके से in case कुछ भी अगर आपको कमी महसूस हुई हो तो please lecture में comment करिएगा and इसके notes आप हमारे app के free study middle section में जाके download कर सकते हैं thank you very much love you all students bye bye